नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस चैनल पे। आज हम बात करेंगे ESICUDC का जो फेज़ थ्री का एग्ज़ाम होने वाला है, अभी कुछ ही दिनों में और इसका रिजल्ट भी आएगा और उसका फेज़ थ्री का एग्ज़ाम भी होगा। तो उसका preparation कैसा करना है और फेज़ थ्री के जो एग्जैक्टली उसमें मतलब क्या पूछा जाता है, क्या नहीं पूछा जाता है, उसके रिगार्डिंग हमें preparation कैसा करना है वो भी मैं बात करूँगा। तो वो जो preparation कैसा करना है उसके रिगार्डिंग जो तीन मॉडल्स में बनाने वाला हूँ, तो वो तीनों मॉडल में इसके बाद बनाऊंगा। और इस सबसे पहले मैं Introductory Session आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि इसमें एग्जैक्टली हम बेसिक आइडिया ले लेंगे, इसमें एग्जैक्टली क्या पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे दोस्तों कि आपको कुछ इंपॉर्टेंट एडवाइस भी मैं देना चाहता हूँ, with in one and two, two minutes में मैं ये कंप्लीट करूँगा और उसके बाद हम Introductory Session पे मूव ऑन होंगे। सो दोस्तों लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट एडवाइस मेरी आपके लिए ये है कि बहुत से लोगों मार्क्स के बारे में आप बहुत ज़्यादा सोचने लगेंगे कि यार मुझे इतने मार्क्स आए, मुझे हमेशा कमेंट करके ये पूछेंगे कि मुझे preparation स्टार्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दोस्तों मैं हमेशा लोगों को बताता हूँ, इंटरव्यू हो या कोई भी चीज़ हो, यदि आपको 130 मार्क्स है, 130 मार्क्स का कट ऑफ लगा है और आपको 131 आ रहे, तो ऐसा नहीं कि आपको इंटरव्यू का preparation भी छोड़ देना है और फेज़ थ्री का preparation है, जो कुछ भी preparation नेक्स्ट फेज़ के लिए होता है वो छोड़ना नहीं होता है। आप यदि एज पे भी आपको 130 मार्क्स भी मिले ना तो आपको preparation जारी रखना है। तो मेरा ये कहना है कि आप अभी उसके रिगार्डिंग मत सोचो। बहुत से लोगों का सवाल ये है कि मेरा क्या फाइनल सिलेक्शन होगा नहीं होगा। क्या भाई यदि आप फेज़ थ्री करोगे, बराबर है, और वो क्वालिफाई करोगे तभी तो फाइनल सिलेक्शन ले पाओगे ना। अगर डायरेक्टली फाइनल फेस, फाइनल सिलेक्शन ले मिलेगा आपको मेंस के मार्क्स पे, नहीं, आपको क्वालिफाई करने के बाद फेज़ थ्री के लिए preparation करना ही है। तो इसका मतलब ये नहीं, वो तो हम बाद में सोचेंगे फाइनल सिलेक्शन होगा नहीं होगा। अब स-, आपको सिर्फ यही करना है कि आपको फेज़ थ्री पे फोकस करना है, आपको ज़्यादा उसके बारे में सोचना नहीं है। जो मैंने कट ऑफ बताया, कट ऑफ का वीडियो में मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, उसके अकॉर्डिंगली आपको यदि मार्क्स आ रहे तो आप फेज़ थ्री का preparation स्टार्ट कर दीजिएगा, क्योंकि एटी नाइन्टी, नाइन्टी परसेंट वो कट ऑफ शायद मैच भी कर सकता है बहुत सारे स्टेट्स में, कहीं ना कहीं इधर उधर प्लस दो चार मार्क इधर उधर हो भी सकते हैं, क्योंकि ह्यूमन एरर है। हर बंद, मैंने पहले ही बोला कि हर बंदा कोई परफेक्ट नहीं होता, तो उसी के अकॉर्डिंगली हमने कट ऑफ बताया। तो फोकस ऑन व्हाट, तो नेक्स्ट थिंग यही कि फोकस आपको टायर थ्री पे ही करना है, जो फेज थ्री में पूछा जाएगा। जो कुछ भी हम आगे पढ़ने वाले हैं वो आने वाले दिनों में आपको अच्छी तरह से प्रैक्टिस करना है। मैं इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि फेज़ थ्री का रिजल्ट आने के बाद आपके पास सिर्फ फिफ्टीन डेज होंगे, ओनली फिफ्टीन डेज। फिफ्टीन डेज में आप ज़्यादा कुछ नहीं कर पाओगे यदि आपका लेवल ऑफ preparation बहुत कम है फेज़ थ्री के लिए, और आपको फेज़ थ्री तो क्वालिफाई करना पड़ेगा, क्योंकि क्वालिफाइंग नेचर का इसका मतलब ये नहीं कि इजीली क्वालिफाई हो जाओगे, उसके लिए भी कुछ आपको वहाँ पे शो करना पड़ेगा, आपको टैलेंट दिखाना पड़ेगा, तभी आप फेज़ थ्री भी क्रैक कर पाओगे। मतलब इतना टफ भी नहीं है, आसान चीज़ है, लेकिन आपको एटलीस्ट प्रैक्टिस करने के लिए इनफ डेज अभी आप स्टार्ट करोगे तो आपको इनफ टाइम मिलेगा। यदि रिजल्ट के बाद करना स्टार्ट करोगे तो आपको सिर्फ पंद्रह, बारह या पंद्रह दिन ही मिलेंगे, पंद्रह दिन में नहीं, बारह या पंद्रह दिन ही मिल सकते हैं। सो दोस्तों फेज़ थ्री में एग्जैक्टली आप पूछा क्या जा सकता है, हम वन बाय वन देखेंगे। तो सिलेबस में विद इन वन मिनट में देखेंगे सिलेबस में क्या दिया था। सिलेबस में दिया था कि preparation of two power point slides जिसको दस मार्क के लिए होंगे, typing matter on M S words वो आपको बीस मार्क्स के लिए दिया जाएगा, और preparation on M S Excel विथ फार्मूला बेस, तो वो ट्वेंटी मार्क्स के लिए होगा। टोटल फिफ्टी मार्क्स का ये आपका होगा और ड्यूरेशन होगा थर्टी मिनट्स का। और जो कुछ भी क्वालिफाइंग मार्क्स होंगे tier one, tier two, tier three के, वो कमीशन डिसाइड करेगा। यहाँ पे दिया है क्वालिफाइंग मार्क्स के नोटिफिकेशन, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि ई एस आई सी ने एक मॉडल जारी किया है, वो मॉडल धीरे धीरे पढ़ेंगे और जान लेंगे कि एग्जैक्टली होता क्या है, पावर पॉइंट्स में क्या होता है, वो एम एस वर्ड में क्या होता है, एक्सेल में क्या होता है। सो दोस्तों ये है इंस्ट्रक्शंस कुछ कंप्यूटर स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग दी गई है। जो ये इंस्ट्रक्शंस उन्होंने एसएसओ था, एसएसए का जो पोस्ट था सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर का, उसमें दिया था, उसमें भी टायर थ्री का एग्जाम था। तो उसके रिगार्डिंग जो कुछ भी इंस्ट्रक्शंस थी उसने वो मॉडल में आपको दिखाना चाहता हूँ। अभी उसमें कुछ सैम्पल क्वेश्चन पेपर भी है, वो भी हम within next five to six minutes में डिस्कस कर लेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आता है अपना आ, कुछ इंस्ट्रक्शंस है उनकी, तो इंस्ट्रक्शन भी आप पढ़ लीजिएगा कि आपको यहाँ पे दिया है कि आपको one fifty words two hundred words type करना है, जिसमें आप M S Word, M S PowerPoint, M S Excel बनाना है, जो टोटल थर्टी मार्क्स का होगा। इसमें आपको एक डेस्कटॉप जाएगा दिया जाएगा, पीसी दिया जाएगा, उस पर आपको परफॉर्मेंस दिखाना है। इसके बाद आपको एक सपोर्ट, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है कि सॉरी नोट नोट ये है कि candidate should mention their roll number, batch time and date time on the top right of the each page of their individual files pertaining to a PowerPoint presentation, letter passage in M S Word और एम एस एक्सेल। तो ये बाद में आपको इंस्ट्रक्शंस वहाँ एग्जाम हॉल में भी देने दिए जाएंगे। सो इसके रिगार्डिंग रिगार्डिंग ज़्यादा टेंशन मत लीजिएगा और ज़्यादा कुछ जानना चाहते हो तो ये पढ़ लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट भी निकाल सकते हो आप। सो नेक्स्ट हम देखेंगे अभी सैम्पल क्वेश्चन पेपर दोस्तों। तो sample question question paper for computer skill test, तो सबसे पहले आता है एम एस पावर पॉइंट। तो एम एस पावर पॉइंट में दिया है कि two PowerPoint slides using default slide typing having two sections, add title. तो आपको जिनको बेसिक पावर पॉइंट पता हो तो या पता होगा उनको पता है कि वहाँ पे add titles and add subtitles नाम के दो सेक्शंस होते हैं, तो वो आपको बनाने हैं वहाँ पे। Each slide shall comprise the equal content approximately. तो उन्होंने क्या किया होगा दोस्तों, आपको एक मॉडल दिया होगा, बराबर मॉडल दिया होगा ऐसा कि ये आपको टाइप करना है, और नीचे दिया होगा स्लाइड वन के लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस कि the above title and text is in font of a Verdana and the size in font is title 54, मतलब इसके लिए 54 एंड सब टाइटल ये जो होंगे इनके लिए 24, and the formatting bold, normal, underline, italic. ये चार टाइप के फॉर्मेट्स होते हैं, देखो bold, italic, underline and normal, ये तीनों आप चारों आपको जैसा जैसे यहाँ पे दिया है वैसा वैसा आपको फॉलो करना है। ये आपको पावर पॉइंट में वहाँ पे बनाना है। जैसे कि उन्होंने यहाँ पे कह दिया है, जो मैंने पहले ऑलरेडी कहा था आपको, जो लिखा है नीचे वो भी यहाँ पे भी दिया है कि वर्डन अप दिया है आपको, टाइटल और सब टाइटल का फॉन्ट भी दिया है, और इसी के अकॉर्डिंगली हमें सब कुछ टाइप करना पड़ता है जो कुछ भी वहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दी होती है। तो दोस्तों एम एस वर्ड में तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा है, वहाँ पे आपको सिर्फ टाइप करना है। तो एम एस वर्ड में क्या हो सकता है, तो एम एस वर्ड बीस मार्क का होगा। तो आप देखिएगा, आप एम एस वर्ड में आपको एक शीट मिलेगी, उसमें दिया होगा सबसे पहले इंस्ट्रक्शन है कि there are three types of font ten eleven twelve ये बेसिक इंस्ट्रक्शन है। अब ये इंस्ट्रक्शन कैसे देखो, note to be type all text is in font of Verdana, बराबर। ये तो फॉन्ट ऑफ मतलब ये फॉन्ट में आपको सब टाइप करना है। फॉन्ट साइज कितना लेने को बोला है, बारह, चलो हमने वो भी ले लिया। उसके बाद डबल लाइन स्पेसिंग देना है, नहीं सॉरी एक स्पेस देने के बाद ये टाइप करना है, उसके बाद डबल लाइन स्पेस देने के बाद टू टाइप करना है, और टू को क्या चाहिए, फॉन्ट साइज बारह चाहिए। उसके बाद कॉमा, उसके बाद सिंगल लाइन स्पेस, उसके बाद आपको ये टाइप करना है जिसका फॉन्ट साइज बारह होगा। ओवरऑल क्या दिया है, आप वर्डना ही दिया, तो वर्डना ही हम टाइप करेंगे। इसके बाद डबल लाइन स्पेसिंग और ये सब्जेक्ट ऐसा टाइप करना है जिसमें हम इटैलिक प्लस अंडरलाइन करेंगे। ये इटैलिक प्लस अंडरलाइन है जिसमें डबल स्पेसिंग के बाद फॉन्ट साइज कितना आएगा, दस आएगा। सिंगल लाइन स्पेसिंग फिर हमें और टाइप करना है, उसके बाद रिस्पेक्टेड सर टाइप करना है नॉर्मल, जिसका फॉन्ट साइज होगा दस। उसके बाद डबल लाइन स्पेस और देना है और फॉन्ट साइज इलेवन में हमें ये टाइप करना है, उसको इस इतने पार्ट्स को हमें अंडरलाइन भी करना है। उसके बाद सिंगल लाइन स्पेसिंग देना है और ये टाइप करना है जिसका फॉन्ट साइज होगा दस। उसके बाद डबल लाइन स्पेसिंग और, और ये सब कुछ जो टाइप करना है वो भी हमें underline plus font size eleven plus italic ये इसमें टाइप करना है। उसके बाद ट्रिपल लाइन स्पेसिंग देने के बाद हमें ये, ये सब कुछ टाइप करना है। जो कुछ भी इंस्ट्रक्शन हमें ये दिया साइड में दिया है ना, ये हमें फॉलो करते जाना है और इधर ये टाइप करते जाना है। तो दोस्तों मैं क्या करने वाला हूँ, अब यही इसका ही एग्जांपल मैं लूँगा। सबसे पहले एक पहले मॉडल में मैं आपको पावर पॉइंट बना के दिखाऊंगा, दूसरे मॉडल में मैं यही एग्जाम्पल के साथ आपको वर्ड बना के दिखाऊंगा और तीसरे मॉडल में हम यही एग्जाम्पल के साथ आपको एक्सेल शीट भी मैं ब-, बना के दिखाऊंगा। तो एक्सेल शीट में अब क्या होता है ये भी आप देख लीजिएगा। यहाँ पे दिखाया, दिखाया गया कि reproduce the following data in Excel sheet and center align. Center align मतलब यहाँ पे तीन लाइन, वहाँ पे एक ऑप्शन होता है दोस्तों ऐसा जहाँ पे सेंटर अलाइन दिया होता है। तो सेंटर अलाइन हम यहाँ पे मतलब आपने यदि एक्सेल शीट किया होगा तो आपको पता होगा सेंटर अलाइन मतलब ऐसा तीनों होता है। राइट कॉर्नर मतलब ऐसा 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 कुछ तो भी राइट कॉर्नर मतलब ये राइट राइटली अलाइन होता है, सेंटरली अलाइन होता है, और ये लेफ्ट अलाइन होता है, मतलब पूरा लेफ्ट को ये अलाइन होगा, मतलब पूरा लेफ्ट साइड से वो अरेंज होगा। तो ये ऐसा उसको अलाइन कहते हैं। इसके बाद यदि हम बात करेंगे कि क्या-क्या इसमें इंस्ट्रक्शन दी होती है, तो create Excel sheet using M S Excel, reproduce the heading of each of the column as mention in the sample. तो आपको ये हेडिंग भी देना होगा जो आपको मेंशन किया गया होगा। नॉर्मल है दोस्तों, बहुत ईजी है, इसमें सिर्फ टाइप करते जाना है क्योंकि बॉक्स तो ऑलरेडी वहाँ पे क्रिएटेड होते हैं, क्रिएट किए गए होते हैं, तो हमें सिर्फ ये नाम टाइप करना है, उसको सेंट्रली अलाइन में लेना है, जो कुछ भी सेंट्रल अलाइन बोला है उसको। Calculate the total of A and B using the formula in the desired cell. तो ए एंड बी का एडिशन कैसे करोगे दोस्तों, तो सम आपको is equal to sum bracket में दिस फिर प्लस द ये सेल सिलेक्ट करने के बाद प्लस प्रेस करना है, बाद में ये सेल सिलेक्ट करना है और ब्रैकेट कंप्लीट करने के बाद एंटर करना है। तो ये फॉर्मूलेज भी मैं आपको बता दूंगा, addition, subtraction, multiplication and divide, ये चारों फॉर्मूलेज आपको यहाँ वहाँ पे बोलेंगे। परसेंटेज का ये फॉर्मूला हम वहाँ पे यूज़ करके बताएंगे, मैं सब कुछ फॉर्मूला भी आपको बताऊंगा, क्योंकि वहाँ पे सिलेबस में ही मेंशन कर दिया है कि M S Excel with using formulas, तो फॉर्मूले के साथ हमें ये करना है। एंड उसके बाद कॉलम सी में उन्होंने कहा है कि total usage of percentage formula in the desired cell, तो आपको यहाँ पे फॉर्मूला पुट करना है, जो कुछ भी इसका परसेंटेज है वो फॉर्मूला पुट करना है। And calculate the average of A and B using the formula in the desired cell. तो एवरेज क्या कैसे करते हैं हम, तो हम ये लिखेंगे average this plus this divide by two is nothing but the average of A and B. So दोस्तों ये टोटल हुआ अभी तक का हमारा इंट्रोडक्शन। तो हम within next three to four days में मैं आपको ये पूरे तीन मॉडल कंप्लीट कर दूंगा। एक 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 सेक्शन आ जाएगा, दस दस मिनट का एक सेक्शन होगा, जिसमें पावर पॉइंट का भी मैं पूरा मॉडल आपको इसी एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा, जो एग्जाम्पल उन्होंने क्वेश्चन पेपर में दिया है। एम एस एक्सेल का भी इसी एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा और वर्ड का भी इसी एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा। So thank you guys for watching this and have a nice day, have a lovely day and have a bright future ahead. And please preparation start कर दीजिएगा टायर थ्री के लिए और फेज थ्री के लिए। So thank you guys, thank you.